Hello friends, welcome to our channel. आज मैं आप लोगों के साथ दाल पालक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बच्चे भी बहुत ही आराम से खा लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, इसे बनाना बहुत ही इजी है और खाने में तो टेस्टी लगता ही है। तो यहाँ पे देखिए, बस मैं तीन चीज़ें ली हूँ, एक मुट्ठी मसूर दाल और इसमें थोड़ा मूंग दाल मिक्स है। तो इस तरह से मैंने दाल ले लिया है, मसूर दाल, और ये एक मुट्ठी पालक और है टमाटर। तो टमाटर आप, आप और ज़्यादा भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दाल को धो लिया है, थोड़ा सा पानी भी डाल दी हूँ मैं, और पालक को थोड़ा सा कट कर ली हूँ, आप ऐसे भी डाल सकते हो, और टमाटर डाल दी हूँ। और ये है कुछ इंग्रेडिएंट जो वकील अदरक, लहसुन और मिर्ची आप तीखा अनुसार दीजिए, और नमक डाल दी हूँ। और बस अब इसे कुकर बंद करके इसे तीन सीटी तक पका लेना है ताकि अच्छे से सब कुछ गल जाए। और तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है ये सभी चीज़ें। आ, पानी इतना दीजिए ताकि आपका कुकर जले ना, आपका दाल गले ना, मतलब जले ना। आ, अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से, सबको एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है, इस तरह से सबको मैंने पीस लिया है और ये बहुत ही अच्छा पेस्ट बन गया है। तो चलिए अब इसमें तड़का लगा देते हैं। तो मैंने बोला था ना बहुत ही इजी है बनाना, और मेरे यहाँ बच्चे इसे ग्रीन दाल समझ के बहुत ही अच्छे से खाते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार बनाने में, देखिए बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी, और पता ही नहीं चलता किस चीज़ से। यहाँ पे तड़के में मैंने जीरा और लहसुन और सूखी मिर्च डाली हूँ। बस अब इसे चटकने देते हैं। और अब इसमें मैं साग, ये देखिए दाल पालक डाल दूँगी, और इसको जितना गाढ़ा रखना है आपको उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। तो पानी में वही सब धो के डाल दूँगी, कुकर हो गया, ग्राइंडर हो गया, बस उतना से हो जाएगा। तो इस तरह से हमें गाढ़ापन देख लेना है। और नमक अगर आपने कम डाला होगा तो आप नमक यहाँ पे ऐड कर सकते हो, और हल्दी डालने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये ग्रीन दाल बन गया है। और बस अब कुछ नहीं करना है, इसे उबाल आने तक इसे पका लेना है और ये ग्रीन दाल बनकर रेडी हो जाता है। तो है ना दोस्तों, कितना इजी बनाना और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और मैंने इसे सर्व किया था दाल चावल और चोखा, भुजिया, चटनी कुछ भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है ये दाल। तो इस ठंडी में आप लोग ये दाल ज़रूर ट्राई कीजिए और कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट में।
तो मेरी दाल भी पक चुकी है, ये देखिए उबाल आ चुका है और ये दाल बनकर रेडी है खाने के लिए। तो फ्रेंड कैसा लगा आज का ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। अब नमक मैंने इसमें ऐड नहीं किया था क्योंकि नमक मेरा परफेक्ट उसी टाइम डाला हुआ था इसीलिए। तो ये देखिए दाल खाने के लिए रेडी है, बिल्कुल दम सूप लग रहा है ना, Palak ka soup जैसा, आप इसे ऐसे भी पी सकते हो फ्रेंड। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।